हेलो फ्रेंड्स, तो आज से हम लोग अपना नया टॉपिक चालू करेंगे जिसका नाम है इन्फ्लेशन। ठीक है, इन्फ्लेशन हिंदी में जिसको बोलते हैं मुद्रास्फीति। तो पिछले काफ़ी टाइम से काफ़ी न्यूज़ में है और हमेशा से ही एक हॉट टॉपिक रहा है। ठीक है, तो आज हम समझेंगे कि what is inflation, why inflation occurs और बेसिकली होता कैसे है, इसका क्या इम्पैक्ट होता है, सारी चीज़ें देखते हैं। ठीक है ना, तो बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे, देखते हैं कि इन्फ्लेशन क्या है। If we talk about inflation, so inflation is slow and continuous increase. ठीक है, slow and continuous increase in the price of goods and services. ठीक है, so what is inflation? Inflation is slow and continuous increase in the price of goods and services over a period of time. भाई आपको एक कंपैरिजन भी तो करना है, so you need a time period. ठीक है, this is our inflation और इसको एक्सप्रेस करते हैं हम परसेंटेज में। It is expressed in percentage. So अगर इन्फ्लेशन की बात की जाए तो what is inflation? Inflation is persistent. Persistent means slow and continuous. ठीक है ना, एक प्रोलॉन्ग्ड पीरियड होगा, slow and continuous increase in the price of goods and services. ठीक है ना, in the price of goods and services, मतलब जो आपकी गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनकी रेट में, उनकी प्राइस में जो इंक्रीज होगा एक सेट पीरियड ऑफ टाइम में, उसको बोलते हैं इन्फ्लेशन। सही है ना, यहां तक चीजें आपकी क्लियर है। अब हम देखेंगे कि एग्जाम्पल लेते हैं, इन्फ्लेशन का एग्जाम्पल लेते हैं कि इन्फ्लेशन कैसे हुआ। एग्जाम्पल लो कि भाई 2019 में आप 1 kg sugar ले रहे थे। ठीक, 1 kg sugar किस रेट में ले रहे थे? मान के चलो आप ले रहे थे 80 रुपए में 1 किलो। ठीक, यहाँ पे ये क्या है, ये आपकी है गुड या कमोडिटी, गुड्स कमोडिटी, इन्फ्लेशन की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देखेंगे। ठीक है, 2019 में आप ले रहे थे 1 किलो चीनी 80 रुपए में। अब आप 2021 में 1 किलो चीनी ले रहे हो 110 रुपए की। क्या हुआ यहाँ पे?
यहाँ पे हुआ क्या कि भाई आप चीनी तो 1 किलो ही ले रहे हो, आपकी कमोडिटी सेम है, क्वांटिटी सेम है, लेकिन पैसे आपको ज्यादा देने पड़ रहे हैं। मतलब क्या है कि भाई आपको 1 किलो चीनी के लेने के लिए 2021 में 110 रुपए देने पड़ रहे हैं, और वही चीनी जबकि आप 2019 में 80 रुपए दे के ले रहे थे। तो यहाँ पे क्या हुआ, करेंसी की परचेजिंग पावर डाउन हो गई। सो इन्फ्लेशन का एक क्लासिक फिनोमेना है कि purchasing power of currency, purchasing power of currency decreases. ठीक है, ये होगा इन्फ्लेशन में। क्या हुआ, 2019 में आप ले रहे थे 80 रुपए में 1 किलो चीनी और 2021 में ले रहे थे आप 110 रुपए में 1 किलो चीनी। इसको ऐसे देखो, इसको ऐसे देखेंगे कि अगर आप 2021 में 80 रुपए लेके जाओ, ठीक है, अगर आप 2021 में 80 रुपए लेके जाओ तो क्या आपको 1 किलो चीनी मिलेगी? नहीं मिलेगी। आपको 1 किलो से कुछ कम मिलेगी, मान लो 900 ग्राम दे देगा या 800 ग्राम दे देगा, लेकिन 1 किलो चीनी नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ गया है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, आपको अगर 1 किलो चीनी लेनी है तो आपको 110 रुपए देने पड़ेंगे। So this is inflation. Inflation, ठीक है, क्लियर है। अब इसमें देखो क्या कैसे होता है। इन्फ्लेशन में हुआ क्या, purchasing power of currency decreases. दूसरा, इसको ऐसे भी कह सकते हो कि same amount of money buy less commodity. क्या हुआ भाई, आप 80 रुपए की खरीद रहे थे 1 किलो 2019 में, और 80 रुपए की खरीदने जा रहे हो 2021 में, तो आपको 1 किलो नहीं मिल रही है। तो क्या है, आप पैसे तो बराबर लेके जा रहे हो, लेकिन आपको कमोडिटी कम मिल रही है, परचेजिंग पावर करेंसी की डिक्लाइन हो रही है। So this is inflation. What का आंसर हो गया, what is inflation? Inflation is general increase in the price of goods and services over a period of time. ठीक, 2019-20 के इकोनॉमिक सर्वे ने, ठीक है, 2019-20 के इकोनॉमिक सर्वे ने कहा कि inflation is hidden and unfair tax, hidden and unfair tax on poor. What it means भाई, हिडन कैसे है? ये ऑटोमेटिकली जनरेटिंग फिनोमेना है, इसको कोई करवा तो रहा नहीं है, ठीक है। तो this is hidden and unfair. मतलब क्या है, अनफेयर इसलिए है कि भाई करेंसी की परचेजिंग पावर कम हो रही है और पुअर आदमी के हाथ में वैसे ही कम पैसा है, वो वैसे ही अपने सर्वाइवल एस्पेक्ट के अराउंड रिवॉल्व करता है। So this is why inflation is hidden and unfair tax on poor. Okay, so ये है हमारा इन्फ्लेशन।
अगर अब हम बात करें कि भाई इन्फ्लेशन हमने देख लिया, अब बात करते हैं what are the types of inflation. ठीक है, types of inflation. So the types of inflation based on the types of inflation based on the growth rate of increase. Growth rate of increase. Increase in what? Increase in the general price of goods and services. ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। So based on the growth rate of increase in the price of goods and services, there are four types of inflation. What are those? Creeping inflation, ठीक है, trotting inflation, galloping inflation और लास्ट में आता है आपका हाइपर इन्फ्लेशन। हाइपर इन्फ्लेशन, ठीक है। अगर हम क्रीपिंग की बात करें, क्रीपिंग माने क्या होता है? क्रीपिंग माने होता है रेंगना, ठीक है ना, क्रीपिंग माने होता है रेंगना। तो यहां पे क्या होगा, यहां पे जो इन्फ्लेशन की ग्रोथ रेट होगी वो होगी 1 to 5%। कैसे, हमने कैसे पता किया 1 to 5% होगी? हमने ऐसे पता किया कि हमारे पास एक टाइम पीरियड है, ठीक है, एक फिक्स्ड टाइम पीरियड है और उसमें जो इंक्रीज हो रहा है price of goods and services वो कितना है, 1 से लेके 5%। अगर इस रेशियो में है तो हम इसको क्या बोलेंगे, क्रीपिंग इन्फ्लेशन। अगर बात करें ट्रॉटिंग इन्फ्लेशन की, ट्रॉट माने क्या होता है? ट्रॉट माने होता है थोड़ा सा लंबे लंबे डग या कदम मारना, ठीक है। तो ट्रॉटिंग इन्फ्लेशन में क्या होता है, आपकी इन्फ्लेशन की रेट हो जाती है या ग्रोथ रेट हो जाती है इंक्रीज की 5 से 10%। This is called as trotting inflation, ठीक है। गैलोपिंग माने, गैलोप मीन्स होता है निगलना, ठीक है। This is a alarming bell, ठीक है, this is an alarming bell for what? ये इस चीज को इंडिकेट करती है कि अब आपका एक लेवल ऐसा आ चुका है कि जहां पे आपको इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना पड़ेगा, otherwise the cancer of hyper inflation will come. अगर हाइपर इन्फ्लेशन आएगा तो क्या होगा? हाइपर इन्फ्लेशन अगर आएगा तो इकोनॉमी शेटर हो जाएगी। चलो अभी उसकी बाद में बात देखेंगे, अभी देखते हैं गैलोपिंग। गैलोपिंग इन्फ्लेशन में क्या होगा? गैलोपिंग इन्फ्लेशन में जो आपकी ग्रोथ रेट होती है इंक्रीज की वो 10 से 20% की होती है, ठीक है। अब हाइपर इन्फ्लेशन में एबव 20% हो जाती है, एबव 20% हो जाती है, ठीक है ना। ये हो गया हमारा types of inflation based on the growth rate of increasing, creeping, trotting, galloping and hyper inflation. सही है, ठीक है।
तो मैंने बताया, हमने देखा कि कैसे galloping inflation is an alarming bell to taper down और to control the increasing rate of inflation. Otherwise hyperinflation will come and the economy will shatter down. अब अगर हम एक ग्राफ के थ्रू इसको समझें, ठीक है, एक ग्राफ के थ्रू हम इसको समझते हैं। इस एक्सिस पे लिया हमने टाइम और इस एक्सिस पे ले लिया हमने ग्रोथ रेट, ठीक है, ग्रोथ रेट। क्रीपिंग इन्फ्लेशन में हमने क्या कहा था? क्रीपिंग इन्फ्लेशन में हमने कहा था कि ग्रोथ रेट आपकी कितनी होगी इंक्रीज की, 1 से 5%, ठीक है, स्लो एंड कॉन्टिन्यूअस। उसके बाद ट्रॉटिंग, ट्रॉटिंग इन्फ्लेशन में कितनी होगी, 5 से 10%। उसके बाद गैलोपिंग, गैलोपिंग में आपकी इंक्रीज और बढ़ जाएगी और 10 से 20% के उसमें आ जाएगा। अब आएगा हाइपर इन्फ्लेशन में क्या, हाइपर इन्फ्लेशन में डायरेक्टली इंक्रीज हो जाएगी, मतलब एक तरीके से आप कह लो कि बढ़ती ही चली जाएगी 20% से ऊपर की growth. So this is inflation and types of inflation. अब इसको हम एक एग्जांपल लेके समझते हैं, ठीक है, कि इन्फ्लेशन कैसे क्या क्या करता है और किस तरीके से इकोनॉमीज को अफेक्ट करता है। अभी आपने बीते दिनों न्यूज सुनी होगी कि यूएस की economy, US economy has suffered from the highest inflation after 40 years, since 40 years. Why? 1982 के बाद 2022 में अभी तक की हाईएस्ट इन्फ्लेशन रेट है यूएस इकोनॉमी में, ठीक है। और वहीं पे आज इंडिया के भी फिगर्स आए हैं इन्फ्लेशन के, तो इंडिया के जो रिटेल इन्फ्लेशन है, रिटेल इन्फ्लेशन जो डायरेक्टली कंज्यूमर्स को और आम आदमी को अफेक्ट करती है, वो है 6%, ठीक। अब आप देखो 6% कहाँ आ रही है, 6% आपकी जो आ रही है वो आ रही है ट्रॉटिंग इन्फ्लेशन में, means there is some cause of concern. अगर गवर्नमेंट के हिसाब से जाए तो गवर्नमेंट ने क्या कहा था, 2019-20 के सर्वे में गवर्नमेंट ने कहा था कि inflation is a hidden and unfair tax on poor, hidden and unfair tax on poor. तो भाई साहब ये तो रिटेल इन्फ्लेशन है, कंज्यूमर आपका इफेक्ट हो रहा है, ठीक है ना। तो ये सीन है, ये तो रिटेल इन्फ्लेशन है। अब अगर हम होलसेल की बात करें, WPI, ये कल देख लेंगे अपन। WPI में क्या था, WPI अगर हम देखने जाएं तो ऑन एन एवरेज 9 से 10% इन्फ्लेशन है हर एक सेक्टर में, हर एक बास्केट में, ठीक है। So this is the figures of inflation in India. चलो अमेरिका की बात करते हैं। अमेरिका की अगर बात करें तो 1982 के बाद 2022 में अभी तक की हाईएस्ट इन्फ्लेशन रेट है, ठीक। हुआ क्या था, पेंडेमिक आया, ठीक है, पेंडेमिक आया, इकोनॉमी सारी शट हो गई, ठीक है, किसी के पास कोई एक्टिविटी कर नहीं रहा था, कोई भी इकोनॉमी या कोई भी कंट्री। तो अमेरिका में डिमांड कम हुई, डिमांड कम हुई। जब डिमांड कम हुई तो अमेरिकन इकोनॉमिस्ट ने सोचा यार कि डिमांड को ऊपर उठाना है, इकोनॉमी को ग्रो तो कराना ही है ना। तो उन्होंने क्या किया, अकोमोडेटिव स्टांस अपनाया, अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस, ठीक है। अकोमोडेटिव माने होता है हेल्पफुल या फिर एक तरीके से ग्रोथ को बढ़ावा देने वाला। हाँ, तो यूएस फेडरल रिजर्व ने अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस अपनाया। इसके थ्रू उन्होंने क्या किया, इसके थ्रू उन्होंने यूएस इकोनॉमी में, इसमें यूएस इकोनॉमी में डॉलर को इन्फ्यूज करना चालू किया, डॉलर को इन्फ्यूज करना चालू किया। अब जब पेंडेमिक था तब तो ये बहुत अच्छा स्टांस था, लेकिन जब पेंडेमिक अब ओवर हो गया 2022 में, तो सिनेरियो क्या क्रिएट हुआ। चलो उससे पहले एक चीज देख लेते हैं कि भाई अमेरिका ने ये क्यों अपनाया। देखो इंडिया में क्या होता है ना, इंडिया में गवर्नमेंट या any other third world country में government is concerned about fiscal deficit, government is concerned about fiscal deficit. लेकिन यूएस के सिनेरियो में ऐसा नहीं है। US never thinks about fiscal deficit. Why? Because they believe, US believe in modern monetary theory. US believe in modern monetary theory. अब सर आप बोलोगे कि मॉडर्न मॉनेटरी थ्योरी क्या होता है? मॉडर्न मॉनेटरी थ्योरी ये होता है कि सेंट्रल बैंक, ठीक है, या फिर फेडरल बैंक, यूएस का federal bank will create money, ठीक है, will create money, federal bank will create dollar and that will be infused in the economy. ये इनका फंडा है मॉडर्न मॉनेटरी थ्योरी का। They are never concerned about fiscal deficit, ठीक। जबकि जनरल टर्म्स में अगर इकोनॉमिक्स की बात करें तो इकोनॉमिक्स के हिसाब से creating money to boost the demand, ठीक है, और creating money to revive the growth is the most harmful aspect, ठीक है। इस वजह से यूएस बिलीव करता है एमएमटी मॉडर्न मॉनेटरी थ्योरी में, जिसके हिसाब से फिस्कल डेफिसिट हम नहीं देखेंगे, ग्रोथ को रिवाइव करने के लिए कितना भी पैसा इकोनॉमी में, कितना भी डॉलर यूएस इकोनॉमी में डाल देंगे। अब हुआ क्या, 2022 में 21 में इकोनॉमी खुलना चालू हुई, ठीक है, ग्लोबलाइज्ड कंट्रीज ने एक साथ आपस में दोबारा से कॉन्टेक्ट करना चालू किया, तो उसकी वजह से उसकी वजह से यूएस की इकोनॉमी में डिमांड बढ़ने लगी। अब सर होगा क्या, आप देखना भाई डिमांड तो बढ़ रही है, ठीक है, और यूएस ने इकोनॉमी में पहले ही इतना डॉलर डाल दिया, इतना पैसा डाल दिया कि वो पैसे की, उस डॉलर की वैल्यू कम हो गई। कम कैसे हो गई कि भाई डॉलर इकोनॉमी में ज्यादा है, डॉलर इकोनॉमी में ज्यादा है, लेकिन कमोडिटी या goods and services same quantity में है। तो अब होगा क्या, आपको ज्यादा डॉलर देना पड़ेगा उस कमोडिटी को परचेज करने के लिए। So this is how inflation occurs. तो इस वजह से अभी आपने देखा होगा एक दो दिन पहले stock markets all around the world has been slowed down. India का स्टॉक मार्केट 3% डाउन था। क्यों था? इस वजह से था। यूएस का मार्केट डाउन था, जापान का मार्केट डाउन था, सबका मार्केट डाउन था। तो इसके लिए उदय कोटक ने 2013 में कहा था, उदय कोटक ने 2013 में कहा था कि when America sneezes, when America sneezes, all world caught the cold. क्या मतलब? मतलब ये है कि अगर अमेरिका छींकता भी है ना तो पूरे वर्ल्ड को जुकाम हो जाता है। ये किसने कहा? उदय कोटक ने कहा। और अब उदय कोटक सर ने कहा कि भैया जब आपकी इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो अब यूएस क्या करेगा? अब यूएस करेगा टेपर टेंट्रम। नया term, technical term, taper tantrum. Taper tantrum क्या है? टेपर माने क्या होता है? टेपर माने होता है कट डाउन, ठीक है, कम करना। और टेंट्रम्स मीन्स आप लोग जानते हैं बहुत अच्छे से, टेंट्रम्स मीन्स ड्रामे करना, नाटक करना। तो what US will do, US अब क्या करेगा, यूएस इकोनॉमी में, सॉरी यूएस अपनी इकोनॉमी में डॉलर को रेगुलेट करना चाहेगा, इन्फ्लेशन को कम करेगा। तो अभी फेडरल रिजर्व की मीटिंग होने वाली है, तो उसमें क्या होगा, ये अनुमान लगाए जा रहे हैं कि अमेरिका का फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा डॉलर पे। जब इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा तो क्या होगा, ठीक है, इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा जिससे डॉलर में लोन लोग कम लेंगे, ठीक है, ये होगा। So this is how US decides the fate of all the economies around the world. तो ये हो गया अपना what is inflation, ठीक है, what are the types of inflation, तो ये सारी चीजें हैं, ठीक है। तो हमने अब एक बार ग्राफ क्लियर कर लेते हैं वंस मोर। क्या था यहाँ पे, क्या था ग्रोथ रेट, यहाँ पे क्या था? ग्रोथ रेट, और यहाँ पे टाइम। अब हमने देखा कि ये था हमारा creeping inflation, C for creeping inflation. Creeping के बाद ये क्या है? ट्रॉटिंग इन्फ्लेशन, ठीक। ट्रॉटिंग के बाद क्या होगा? गैलोपिंग इन्फ्लेशन आ गया, ये गैलोपिंग इन्फ्लेशन। और ये क्या हुआ? ये आपका हो गया हाइपर इन्फ्लेशन। तो यहाँ पे क्या हो रहा है आप देखो, क्रीपिंग, ट्रॉटिंग, गैलोपिंग और हाइपर, मतलब there is continuous increase in the price of goods and services over a period of time. तो इसको हम कह दिया भाई, इसको हमने कह दिया इन्फ्लेशन। अगर हम यहां से नीचे आना चालू करें, यहां से नीचे आना चालू करें, मतलब हाइपर से गैलोपिंग, गैलोपिंग से ट्रॉटिंग, ट्रॉटिंग से क्रीपिंग, तो इसको हम बोलते हैं डिसइन्फ्लेशन। डिसइन्फ्लेशन, डिसइन्फ्लेशन माने क्या होता है? Disinflation means there is fall in the rate of growth of inflation. क्या हो रहा है यहाँ पे? इन्फ्लेशन की ग्रोथ रेट कम हो रही है। जैसे मान के चलो अगर इन्फ्लेशन की ग्रोथ रेट थी 6% और अगले क्वार्टर में हो जाती है मान लो 5.5%, सो यहाँ पे क्या हुआ, ये इसको बोल दिया हमने डिसइन्फ्लेशन। अब एक टर्म और है डिफ्लेशन। डिफ्लेशन क्या है? डिफ्लेशन भाई साहब इन्फ्लेशन का उल्टा है। डिफ्लेशन इन्फ्लेशन का उल्टा है। इसमें क्या होगा? इन्फ्लेशन में क्या था? इन्फ्लेशन में आपकी ग्रोथ रेट पॉजिटिव है, इस एक्सिस के ऊपर ग्रोथ रेट पॉजिटिव है। डिफ्लेशन में क्या है? डिफ्लेशन में आपकी ग्रोथ रेट नेगेटिव में चली जाएगी। So this is a basic idea and basic concept of inflation.